लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें भाई साब एक पानी की बोदल देना हेलो मेरे प्यारे जेरी इतने घपराए हुए क्यों हो जॉज अंकल का मस्ती मसाक और मर्या अंटी की स्पेशल चाय समय कैसे बीद्या पता ही नहीं चला मुझे अकेले में बिलकुल टर नहीं लग रहा क्योंकि हमारा बेटा जो है मेरे साथ जूनियर जेरी बहादूर हलो हलो जेरी आवाज नहीं आरी हलो हुए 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 पुलिस को कोई सुराग नहीं मिला है गर्बवती महिलाएं और अजन में बच्चे जिनों अभीताक इस दुनिया को देखा भी नहीं है हमेशा एक स्टाइको मडर के डर में रहते हैं यह दुर्भा की रपूर है महिला हत्या का यह तीसरा मामला है इस महिला की मौत हुई होगी विक्टिम का नाम टेरिसा है और उसका घर यहां से करीब मौत हुई होगी चाहाँ विक्टिम का यह तीसरा इस देखा प्सक्राइब का जाएब का विक्तिम का बच्टिम का यह दुनिया को आप प्सक्राइब कि एक महीने की चुटी के बाद मैंने कल ही जोईन किया है तो तुमने जाने का फैसला कर लिया क्या इसे खुश करने के लिए ट्रिप पे जा रहा हूं ओ बढ़िया प्रेगनेंट वाइफ को खुश करने का बढ़िया तरीका है नहीं अरे वाँ तुम भी यही तरीका आजमाते हो हां सही का ट्रेनिंग पीरिड में यही मेरे गुरू थे मुझसे नहीं मैंने तुम से तुम से संगत खास सर है नमस्ते सर स्वामी शरणम आपका बाए सर कल ही यहां रखो नमस्ते लीजिए थैंक यू नमस्ते लो चाय प्यो अच्छा यह बताओ तुम्हें क्या सच में उस जगह पर जाना है क्या तुम्हें तो पता है वहां पर क्या हुआ था वो सब बीता हुआ कल है चलो चाय भी हो है सुपर हीरो कॉम आराम से तुम्हें हमेशे अपने साथ लेकर चलते हो गया सोते समय भी इसे अपने साथ ही रखता है अब मैं चलता हूं कल सुबह मुझे त्रिवेंद्रम पहुशना है कॉन्फरेंस मिटिंग है चलो बाई सियो बैठो बैठो राजी संभल कर जाना शूर थैंक्स अब मैं चलता हूं सभल कर बेटा बाई और हमसे क्या कर रहे हो ना तुम वक्त देखते हो ना जगा अब क्या बीवी को गले लगाने के लिए मुझे मुहरट ढूना पड़ेगा क्या अब ऐसे दिन आ गए मैं प्रेगनेंट हूँ तुम प्रेगनेंट इसले हुई हो क्योंकि इस पती ने तुम्हें गले लगा था बेशरम कहीं के फॉरेस्ट ऑफिसर के साथ जंगली भी हो गए हाँ वो तो मैं हूँ ही अच्छा ये बताओ जूनियर राजू क्या कर रहा है इसने अभी अभी अपन बस दूपेग रॉयल सल्यूट तुम मेरा सुधों कर चलो ओके तुम्हारे रॉयल सल्यूट को भी मेरा सल्यूट तुम्हें सल्यूट करना है तो मैं सिखाता हूँ पापा क्या हुआ बेटा कुछ खास नहीं हम बस ऐसे ही बाते कर रहे थे ओए ओव हम चलते हैं इन डोनों तो कल हम यहां से जा रहे हैं गेट सेट गो चिंकी चलो बच्चे कितने खुश है ना तुम्हारे भाई प्याने गोस्ट अंडर का कॉल है आरे वो कोया गोस्ट अंतर नहीं है वो ना पहरा साइकालोजी पर रि Crisp कर र्रिस्च अ सब्सक्राइन गार्रीया कि इसना मतलब शैदी कर लो सभूक अपने आप पता चल जाता है असेकर छलो साले साब देखो तुम्हारी बैन यहीं है हाई हाई सुनो बच्चो तो वहां सब कैसे चल रहा है तो कहां तक पहुंचे तुम लोग हम लोग अब तक यहीं पर है पर तुम कहा हो मैं तुम से बस दस किलोमेटर की दूरी पर हूँ फादर माइकल से मिलने के लिए लाइब्रेरी आया हूं मुझे कुछ डेटा कलेक्ट करना था तुम लोग कब निकल रहे हो बस थोड़ा फ्रेश होकर शाम को यहां से निकल जाएंगे और बताओ तुम लोग इस रास्ते से क्यों नहीं आए इसी बहाने मिल लेता मैं बच्च मेरे जीजा जी का हम अच्छा राजीव का हां अभी वो है कहां त्रिवेंद्रम में हां वो एक यंग ब्रिलियंट बहादूर आफिसर है अच्छा आनन्द उसके बारे में तुम्हें जो जानकारी चाहिए मैं देता हूं एक बात बताओं यहां लोग ये जानने के लिए उत्सुक रहते हैं कि एक आदमी चोर कैसे बन गया या फिर कोई इंसान सेक्स वरकर कैसे बन गया इसके बारे में पूछते हैं लेकिन तुमने एक ऐसे शक्स के बारे में पुछाए, जो सीरियल किलर कैसे बना, जिसकी जाच करने वाला कोई नहीं। तुम उस पे रिसर्च कर रहे हो, आनन्द। I really appreciate you. हमने इसकी वज़े डूंड ली है। कोई इंसान जन्म से मानसिक रोगी या सीरियल किलर नहीं होता। दरसल उसकी परिस्थितियां और समाज उसे ऐसा बनने पर मजबूर करता है। तब जन्म होता है ऐसे सीरियल किलर का। मेरे साथ हाओ। पिछले एक साल में इनमे से हर किसी ने एक रिकॉर्ड बनाया है। और दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में सीरियल किलिंग और खुन बहा कर दुनिया को हिला कर रख दिया है। एलन वर्नौस, पैदाश 1965। इसने 1989 से 1990 के बीच एक साल में साथ लोगों के सिर पर वार करके उन्हें मार डाला। और ये इंडियन है। नाम है केडी के सम्मा। साइनाइड मलिका करनाटक पुलिसी से इस नाम से बुलाती थी। इसने 1998 से 2007 के बीच छे महिलाओं को साइनाइड देकर मार डाला। हमारे कूड़ा थाई मॉडल केस की तरह है। और ये है रमन राघव उर्फ, संडी थल वाई, अन्ना थम्भी, वेलू स्वामी। ऐसे कई नाम है इसके। 1960 का ये एक कुख्याद सीरियल किलर है। एक दो नहीं बलकि इसने पूरे 41 लोगों को मारा है। इसका शौक था फुटपात पर सो रहे लोगों का सिर काटना। और ये है आटो शंकर। टागेट सिर्फ लेडीज रेप करके उन्हें मार देता था। एक साल में छे मारा है। ऐसे बहुत सारे नाम है। ताहब जैराम जिसने 125 लोगों की हत्या की। रोनु शिंदे जिसने केवल बच्चों की हत्या की। देवेंद्र शर्मा जिसने 100 लोगों को मारा। फादर कहिए... हाँ, यह है विक्टोरिया, मल्याली है। इसके बारे में मैंने तुम्हें बताया था। हाँ, हाँ, मुझे याद है। सिर्फ तुम ही नहीं, तुम्हारी जीजा राजियू भी इससे जानते हैं। विक्टोरिया, एक बार जब हत्या के मामली में उस पर शक किया गया था तब, राजियू भी वहां मौझूद थे। फादर मुझे हमेशा से एक बात जाननी थी। आखिर एक नन, जो एक अच्छे इसाई परिवार में पैदा हुई हो, वो मडरर कैसे बन सकती है। आनन्द, विक्टोरिया का इस खून खरावे की जिन्दगी से पहले, पता है उसका एक बहुत ही खुबसूरत अदीद भी था। बेचारी विक्टोरिया, दरसल वो एक निहायत ही सक्त पिता की इकलोती बेटी थी, वो एक यूथ आइकन थी, बहुत ही संदर, कराटे, जूडो, ब्लाक बेल्ट, आफ रोड ड्राइविंग, सभी में एक्सपर्ट, उसकी परस्नालेटी सभी को अट्राइक करती थी, कैंपस में उसे सभी पुकारते थे, फ्लाइंग विक्टोरिया के नाम से, क्योंकि वो सच में सुपरगल थी, अपने दोस्तों की मदद के लिए हमेशा तयार रहती थी, उसके इतने होनहार होने के बावजूद, उसके साथ ऐसा क्यों हुआ? जिसने पौधे को पानी दिया, उसने उसकी जने काट दी, विक्टोरिया का किसी से अफेर चल रहा था, अलग धर्म के किसी छोटी जादी वाले लड़के से, विक्टोरिया उससे शादी करना चाहती थी, लेकिन शायद नियती को ये मन्जूर नहीं था, विक्टोरिया की प्राबलम तब शुरू हुई, जब इस बारे में उसके पिता को पता चला, लेकर जाए पानी, बंद कर दो कमने पर, इसके बाद, विक्टोरिया को चर्च भेज़ दिया गया, उसे नन बनने के लिए मजबूर किया गया, लेकिन उसके पिता और उसके भाई ये बात नहीं जानते थे कि विक्टोरिया प्रेग्नेंट थी, उसका पिता अपनी आँखों के सामने उसकी कोख में पल रहे, बच्चे को नहीं देख सकता था, इसलिए उसने उसे पुराने चर्च के पास वाले पागल खाने में भेज दिया, इसके बाद उपरेशन करके उसका पाँच महिने का गरपात करवा दिया, यहां तक कि उसका गरभाशे भी हटवा दिया ताकि अपवित्रता की कोई निशानी ना रहे, और ये सब कुछ किया डॉक्टर मलिका ने, नोटोरियस, बैसों के लिए कुछ भी करने वाली, लेकिन उसने ऐसा तब किया था, जब वो खुद प्रेगनेंट थी, उसके बाद विक्टोरिया का मानसिक संतुलन बिगड़ गया, नहीं, सच कहूं तो डॉक्टर मलिका ने, दवाईयों का इंजिक्शन दे दे कर उसे पागल बना दिया ताकि वो चुप रहे, बहलाओं के खिलाफ हो गई, जब उसे पता चला कि वो फिर कभी मान नहीं बन बाएगी, तो वो पूरी तरह निराश हो गई, इस वज़े से उसने फैसला किया कि वो कभी किसी औरत को मान नहीं बनने देगी, वो प्रेगनेंट औरतों का गला काट कर उन्हें मारने लगी और एक सीरियल किलर बन गई, वो सर्व शक्तिमान ईश्वर का तिरसकार करने लगी, जिसने उस पर दया नहीं दिखाई, वो एक अराजक दावादी बन गई, एक ऐसी नास्तिक औरत जो शैतान की पूजा करने में विश्वास करती थी, सबसे पहले उसने डॉक्टर मलिका की गला काट, इसके बाद उसे मेंटल असाइलम भेज दिया गया, एक रात किसी ने विक्टोरिया का घर जला दिया, जिसमें उसके पिता के साथ छे लोगों की मौत हो गई, फिर उसके बाद रेलवे ट्रैक पर एक नन्द की डेट बॉडी मिली, जिसे बाद में पुलिस ने विक्टोरिया के रूप में आइडेन्टिफाई किया, और उसकी फाइल बंद कर दी, लेकिन आज भी रात के समय विक्टोरिया हमेशा अपने चहते शिकार की तलाश में रहती थी, अब इसे तरीके के हत्या का ये तीसरा मामला है, पुलीस के अनुसार ये वही कार्य प्रणाली है, पुलीस का कहना है कि सभी तीनों हत्याएं एक ही व्यक्ति ने की है, मुझे उसके बारे में किसी ने कुछ नहीं सुना, मुझे भी ऐसा लगता है कि वो मर चुकी है, वरना प्रेगनेंट औरतों की हत्या के बारे में सुनने मिलता, हाँ भाई, निकल ही रह है, हम बस कार में ही बैठने जा रहे हैं, हाँ, राजीव को बोल दूँगी, ये लो, चलो, आजाओ, बेटा कहां गया वो वहाँ बहार है, चिंकी जाओ कार में बैठो, चलो बेटा, चलो आजाओ, आराम से, बेटा कहां है Прेसे लो बहार ही है आजाओ, आहो अग। समभल कर, राजीव मेरा भाई आनंद, प्यास सिर्फ दस किलोमेटर की दूरी पर ही है वो कह रहा था कि उससे मिल कर जाना देखते हैं बैठो आओ संभल कर कि सर कैसा लगा यहां बहुत अच्छा लगा सचेन चलो बैठो बेठी की स्केटिंग अभी भी चल रही है क्या हाँ जाओ गाड़ी में बैठो सर दोबार काव आएंगे जल्द ही आएंगे और अगली बार एक मेंबर और एड हो जाएगा हां ओके सर्व जर्नी थैंक्यू हम्म लेट्स गो जो हको में हो में हमारे होने वाले बेटे को कोई बे तकलीव नहीं होनी चाहिए उसे सोने दो प्लीज बेटा ही क्यों बेटी होई तो बेटा बेटी कहा ना यहां रुकुर। नहीं ना नहीं बेटा ही होगा तो फिर सम्झोता कर लें कैसा समझहता इस बार बेटी अगली बार बेटा अरे राजी रूचि यह लड़किया प्रॉबलमानटी की होती हैं है ना डैंट Willie I'm मैं तुम लोगों को प्रॉब्लम में जग लगती हूँ मैं माम के साथ हूँ सच में अभी बैयाली सीनवेट से हैं हम वसे दिन में दो बार इंसुलीन लेना अच्छा नहीं होता पता है ना आनन हाँ लेकिन किसी तरह इस शुगर को कंट्रोल तो करना ही पड़ेगा ना हम क्या ही ये गॉड माइकल के साथ खेल रहा है हाँ हाँ थैंक यू तुम्हारी बहन और जीजा जी निकल गए हाँ थोड़ी दिर पहले ही वसे उन्हें रात में सफर नहीं करना चाहिए खास तोर से जंगल में कोहरे की वज़े से तुम्हें तो पता ही है कि सडक पर कुछ भी दिखाई नहीं देता जीजा जी को दुपहर तक फॉरेस्ट के हेड ओफिस पहुचना है त्रिवेंद्रम में इसलिए अनन कहा खो गये तुम कुछ है है को ठुम्हें तो नहीं सोच रहें ये कोई भूध्प्रेत की कहानी लगती है ये तो पक्का नहीं है कि भूध होते हैं यानद विश्वास है हां लेकिन विक्टॉरिया विक्टॉरिया कोई मिथक नहीं है वो उतनी ही सच्ची है जितनी मुर्दागार की दुर्गंद किया हुआ कल की मीटिंग में मुझे सुभा ग्यारा बचे तक पहुशना है पता ने सुभा जल्दी उठ पाऊंगा या नहीं सुभा चार बचे का अलाम सेट करो मैं तुम्हें उठा दूगी मेरी निन खुलनी चाहिए ना डोंट वरी खुल जाएगी अच्छा अच्छा गूगल मैप सेट करो अभी सेट करता हूं सिग्नल लॉस्ट हो गया तो हम मुसीबत में पढ़ जाएंगे नेटवर्क चला गया अरे चला गया काली जबान है तुम्हारी अब हम क्या करेंगे आगे बढ़ते हैं इन जंगलों और सडकों से ड्राइव करना मेरे लिए कोई नई बात नहीं है और स्वाइब मेरे जाएंगे राजीव हमें इस रास्ते से नहीं जाना चाहिए मैंने तुमसे पहले ही कहा था थोड़ी देर शान्थ हो जाओ अब हम क्या करेंगे कहान चूप हो जाओ क्या हुआ राजीव क्या कर रहे हो चेक करता हूँ पर क्या क्या है बेटा सचिन, तुम बहार क्यों आये? चलो, अंदर बेटो, चलो, बेटो राजीव, देखता हूँ, कोई सिगनल मिलता है क्या, ओके? हलो, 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 आनन्द, थोड़ी प्रॉब्लिम हो गई है, कहां पहुंचे हो तुम लोग? हम लोग अभी पुराने चर्च के पांस पहुंचे हैं, टार चेंज करना पड़ेगा, क्या? चेंज करने की कोशिच करता हूँ, नहीं तो सुबा तक यह ही रुख जाएंगे, सच्चिन, यह लड़का भी ना, हलो, सच्चिन, हलो, हलो, आनन्द, चिंकी, गाड़ी से भाहर क्यों आई? डरो मत चिंकी, अवंतिका, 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 सच्चिन, सच्चिन, अवंतिका, सच्चिन, अवंतिका, सच्चिन, अवंतिका, जिंकी बेटा, यहां से हिलना मत होगे सचेन जिंकी डरो मत बेटा, कुछ नहीं हो रहा तुमें सब जिंकी सचिन मैंने काज से बाहर आने को मना किया था ना सचिन मेरी बात सुनो सचिन कहां चला गया चिंकी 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 बेठा चिंकी सचिन चिंकी अवन्तिका आवन्तिका अवन्तिका अवन्तिका सचिन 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 अवन्तिका अवन्तिका सचिन सचिन मम्मी सचिन भया पापा कहा हो तुम तुम सब कहा हो सचिन सचिन पापा मैं यहां पर हूँ हो कहा तुम अवन्तिका सचिन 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 कहा हो तुम जिंकी जिंकी रापा रापा को सचिन भाईया बाईया क्या हुआ जिंकी कोई प्रोब्लम है क्या मम्मी वहाँ है नहीं मम्मी तो वहाँ पर है चलो सचिन जिंकी सचिन सचिन अवंतिको सचिन अवंतिको कर दो मैं सचिन यहाया आजू अजू पिस हो आजू अजू नूू नूू मारी अवां सेगा टो शो सबस्टा नजर उठाई तो उपर एक शिकार खड़ा था उसका रंग था पेल ग्रीन इसका मतलब होता है मौत और उसका साथ ही होता है कब्र इन दोनों को जान लेने का हक मिला है इस हत्यार से कर दो कर दो कर दो का कि वे भी जयाँ अस्वा हम्हँ हुआ हुआ हَحَحَ आवन्तिका आवन्तिका जल्दी भागो यहां से जरतोसमा से करको प्राड़ मा 271 यहां से स्की्टे घड करना है रहा प्राज़ अंगने राट कर्सास कि मत你रे अचया रादि करना रहा बाद 놈ब कि अन्यूज़ कर दो दो कर दो कर दो दो कि अ अ अ मम्मी श्ष्ष चिंकी अवास मत करो करते होगा पुट संप है अरे जिज़ाजी काल कर रहे थे है । है तो अलो हलो है वादर क्या हुआ आनंद मेरी बेहन और जीजा जी क्या हुआ उन्हें मैंनों ने कॉल किया था लगता है लगता है कोई मुसीबत में हैं आनंद साफ साब बताओ आखेर हुआ क्या है मुझे लगता है वह रास्ता भटक कर जंकल वाले पुराने चर्च में पहुंच मैं दी औरत की डरावनी हसी औरत विक्टोरिया हुआ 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 है हे बच्चो बच्चो मेरे पास आओ उन्हें मत रोको क्योंकि स्वर्ग तो बच्चो का ही होता है तुम कहां हो बच्चो मैं तुम्हें स्वर्ग दिखाऊंगी अरे मेरे पास आओ मेरे पास आओ मेरे पास आओ मेरे पास आओ मेरे पास मेरे पास आओ ही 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 आओत ecology आओत को जओत्यों जनके सचでき आओत को आओत आओत्यों आओत्यों भी पना सुनल यहर ओ Daar अश ,man अम्मी आओ चिंकी याओ बेठो रहो मन मैंने देखा जैसे ही मेम्नी ने छटी मोहर तोड़ी और बड़ा भोकम पाया सूरज काले कपड़े की तरह काला हो गया और चंद्रमा खून की तरह लाल हो गया खून की तरह बड़गो अँ़ खाह तरह ख्चित ख़ण थाяг ऋर? कुई कीक प्रॉट थे भुटक प्रॉटग अई RHण जाव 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 प्रॉटग है लो कि अ घाव देजने हैं हुई को देड़ है हुआ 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 कि अओ कि अच्ट इन याठी यह लाँ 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 को रूजिता नोगे? रजी दूअ को रोड़िन! रह रहा हा राजी वारा! आवास मत मत करो! राजी वारा मेर बच्चे! क्तुम्हें कुछ नहीं होगा डूंट वरी राजी अब यहां से बाहर कैसे निकलेंगे जरू निकलेंगे कि शान्त हो जाओ तुम लोगों को मैं यहां से जरू निकालूंगा बहले ही इसमें मेरी जान क्यों न चली जाए घबराओ मत अवंति का मैं हो ना तुम्हें कुछ नहीं होगा मैमी मेर बच्छो जुपो जाओ यही रुको और सांग रहो में आले करा ता हो तुम गपराओ मत ओकि तुम यही रुक ना हुआ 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 आनन्द तेज़ चलाओ मुझे यकीन है कि वो विक्टोरिया ही है जो इस चर्च में रहती थी राजियू तुम्हारी बेहन और बच्चे मौत के मुँ में है क्योंकि विक्टोरिया जख्मी शेरनी है अगर उसे जरासी भी खून की महक आई तो वो वहां सब का खून बहा देगी आई तो तुम्हार नड़ मिद प्राव प्रावजिया सब घून की विक्टोर नडियू जयू थे विक्तोर नड़ me विक्टोरिया जज़ जड़क्तोर सुष्वण मिद अर्भब चुम्हार एव जड़क्टोर मौन की लोग्प्टोर अड़क़्ीजद옥 हुआ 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 ... मैं और नही जब जब। का तर मुषब ममी पमी पपा सचि जिंकि की पाझ्ची सचि पूझ कोषे हैं पूश पूचा पूचरा आप आपकला जिंकि पूश पुशे होगा पूचरा में वेे अब करें आरम शबस्मर्कारा! वायो समत आर आर. अजर्ट्षऽ आर्णेश रर्धिन्षप अवाया आए अजाया तॉ्षर हाषी, जुषर हाषी सम्ववपाइबगर ऐसे पार प्लाएभ़ प्लाएवपवद रख़ना आगरेंगी उलाएवपर नुझ रसे पर दियोगद झारेंगी वाःट तैव हिए नजसे हम नग्याख कुफ weten है पन्य democratic यह नग्या रफ उवेड्याश क्रणी नग्याश क्शे बन्याश एल बर परे जर नह बجौर का मैंक आदे आझे रहीnd रहीं आप जँस झाव जँस रजस यजस हुआ है यह आपूट नहीं हैं यह कर गज़ा दोट्स है आपकर नहीं ध्रिय ध्रत को है यह कर दिए है कि वा करांद psychology जा नहीं है विद आपक में नहीं है कि अबुद करेंद मांद्या नहीं हुआ लूर। तरो मिटना भीन, आराम से काया थेक है भाराम राजीर के, यहां देखाँ पेखित, राजी मुझे राजीर like भीन, पूट की यही है जिन्टाभत करो आगों इंशे अजिन बाबा राजी आग कर सब्गें आ बजी को अ कुछ नहीं होगा आगों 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 बाबा वापा राजीम राजीम मेरा बेटा साचैन साचैन राजीम मेरे बच्ची को बचाो पेरे बच्चे को बच्चाल्य करो बेटा कुदो चुरू जिटकरा जלא, जडिकरा लोग हो conquestक चम्स जलो जलो जल लो ओा ने जलो चलाब झाल, चलावसी बसी बसल, जession को चला बसल, चलाबना क давай बसल, तर झाल, q八TF ? हा झाल, चलावसी लाणक ओमेगा लाई प्लाव, जाउ हाराब से फचो, हाराब से मेरा हाथ पगड़ा छोप जाओ इस तरह इस तरह इस तरह में फिन्यो जिन्यो एई हाँ हाँ रए प्रणार दो हुआ झाल कर दो दो ठीक है जो प्रफूल राजी औम नाश। बाथ इब मुज़ से घाया। बाथिवरो ुझा घाँ झालतो प्रोंक एरिंग लड़ subscribe अटिर लड़ कर लड़ लड़ राजीव याओ जलो राजीव राजीव समाल कर सच्छ मेठा राजीव राजीव कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा सब रहे हो जाएगा आजाओ आजाओ बटा राजाओ राजाओ हाथ पकड़कर जलना बच्छो संबलकर सब जलना फ्ट आट राजीव सबस्टीव राजीव राजीव संबलकर तॉे की हाऴ राजीव राजीव ! मेरी बेटी काया है ! राजीव जीव काया है ! जीव काया राजीव अवंतिका.. यार्णू सा.. जीव .. मेरे बेटी.. राजीब मेरे बच्ची का ए राजीब मेरे बच्ची का ए राजीब राजीब चेंके प्सऐ राजीब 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 हुँ हुँ हब रहvat? ह वज रदिह हुँ हुँ सρο चयते और हतनी हुँ कर दो कर दो कर दो जो कर दो कि अ कर दो कर दो कर दो कर दो कि इता है तो नहाँ अनुट मेता था आनुट में वस्तराफ आजो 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 इसे यह डाना होगा चो बच्चो गो आजोएब मU böyle है लगि दोह प्रीको कि Spider-Man में, जजोएब में प्रीको और रहyu और अिया लगिया लोगिया तो बें ती करा है न? हम हाचा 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 हाच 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 पहले मैं जाता हूँ और फिर तुम मेरे पीचे आना हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 हु करेंद कर न झाल। कि शो ए रो US हाहा… גם जिजए से खिलित अंगर Are you मुपले खो oh आखिर कार पुलिस ते और अभी विली खबर से पता चला है कि विक्लोगिया की पुलिस ते पता चला है कि यह केस लगबख सॉल्व हो चुका है कि विक्तोरिया इस गर्ष में कई सालों से बंद थी और किन हाला तों में यह सारी वार्दात अंजाम हो रही थी कि अधिया थिन आए लगते हो फिर से भाग गई हमारे आदमीं उसे ढूंड रहे हैं फिकर मत को वो जल्दी पकड़ी जाएगी मैं सब कुछ सबा लूगा तुम जाते हैं तुम चिंता मत करो में यहां सब मैनेज कर लूगा राजीव तुम ठीक हो ना आँ मैं ठीक हो चलो निकलते हैं यहां से दीदी बैठो अंदर आप देख सकते कि सभी लोग टेंस्त है और मीडिया से जादा बात नहीं करें विक्टोरिया जैसी एक सीरियल किलर का पुलिस के हाथों से भाग जाना काफी शर्म जनक बात है हम अपको पलपल की खबरे पुचाते रहेंगे आप बहें रही हमारे साथ हम लगातार पुलिस से पूश्टाच कर रहें और इस बारे में और जानकरी हासल कर रहें जल्दी आना आनंद चलती हूं ताइम जल्दी निकल गया है ना अच्छे पिचर थी है ना चलो कोई बाहर खाते बैठो नई घर जाकर खाना खाते हैं मा के लिए ठीक है चलते हैं रास्ते में पार्सल ले लेते हैं हम बैठों है बैठों है आराम से बैठना हम संभलकर संभलकर हाँ थेक से बैठ गई ना हाँ कि वैसे तो मूवी की बहुत बुराइय करती हो आज कुछ बोल क्यों नहीं रही हो क्योंकि मुझे वो मूवी बहुत पसंद आई अभी अंदर से डर लग रहा है किस बाब का विक्टोरिया के वले एक आक्टर ही नहीं है वो एक जीविच सत्य है क्या तुम भी अभी तक रिलेक्स फिल नहीं कर रही हो गया कैसे रिलेक्स फिल होगा मैं भी विक्टोरिया की वॉंटेड लिस्ट वाले स्थिति में ही तो हूँ कितने दुख की बात है तुम अपनी रियल लाइफ को मूवी लाइफ से कंपेर कर र कि अद्सक्राइब कर रहे तुम भी जैसे हीरो हीरोईन का ख्याल रख रहा था ठीक वैसे ही ख्याल रखोंगा मैं तुम्हारा हूँ याची नही एक कि अधु नहीं नहीं कि अधु नहीं नहीं